बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायका में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए chicken Snacks की बहुत ही यूनिक, मज़ेदार और ख़ूबसूरत सी Recipe लेके आया हूँ। ये कुछ ऐसी है कि अगर आप इनको गेस्ट के सामने रखेंगे तो वो एक दफ़ा हैरान ज़रूर होंगे और जब इसको खाएँगे तो वो तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सकते। Recipe बहुत आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं, बस आपने स्टेप्स को फॉलो करना है और जो मैं टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा वो आपने ध्यान से सुनना है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे chicken की हम कटिंग करेंगे, बोनलेस हमें chicken चाहिए, इस टाइप की आपने बोटी कर लेनी है, ठीक है, क्यूब्स में। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खूबसूरत सा बॉल लेंगे और यहाँ पे हम इसकी बहुत ही मज़ेदार खट्टी मीठी सी मैरिनेशन करेंगे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन का फ्रेश पेस्ट चला जाएगा और दो आपने इसके अंदर लेमन निचोड़ देने हैं। मैरिनेशन में लेमन, अदरक लहसुन का पेस्ट और सॉसेस बहुत अहम है। ये है हमारे पास soya sauce one teaspoon, one teaspoon chilli sauce add कर देंगे। अगर ये दोनों सॉस अवेलेबल नहीं तो भी कोई मसला नहीं। हाफ टी स्पून नमक काफ़ी होगा, थोड़ा सा जाएगा इसमें। हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे, हल्दी ऐड कर देंगे और साथ इसमें हम मिक्स गरम मसाला हाफ टी स्पून ऐड करेंगे, ठीक है। इसकी जगह आप टिक्का मसाला भी ले सकते हैं। थोड़ी सी काली मिर्च वन फोर्थ टी स्पून और जर्दा कलर ऐड करेंगे खूबसूरती के लिए, ठीक है। अब आपने इस chicken को अच्छे से मिक्स कर देना है। इसकी मैरिनेशन को आपने कम से कम चार घंटे ज़रूर देने हैं, ठीक है, क्योंकि जिस तरह की ये Recipe है उसमें बहुत ज़्यादा मैरिनेटेड chicken चाहिए। इसको फ्रिज में रख देते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद यहाँ पे एक खूबसूरत सा आलू लेंगे जिसको हमने छील लिया है। हमें चाहिए एक ग्रेटर इस तरह का और यहाँ पे हम आलू की कटिंग करेंगे। याद रखिएगा आलू को आपने बिल्कुल सीधा नहीं, थोड़ा सा टेढ़ा रख के आपने इस तरह से चलाना है, ठीक है, क्योंकि हमें जो चिप्स चाहिए वो थोड़ी सी बड़े साइज़ की चाहिए, क्योंकि उसके अंदर हमने chicken की बोटी को फोल्ड करना है, ठीक हो गया। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए आप, ये मोटा नहीं होना चाहिए, बारीक होना चाहिए ताकि इसको आप अच्छे से फोल्ड कर सकें। अगर आप हाथों से ये कटिंग कर सकें तो हाथों से कर लें, डजेंट मैटर, लेकिन ये फोल्ड होना चाहिए। उसके बाद फ़ौरन से आपने इसको पानी में ऐड कर देना है, ठीक हो गया, ताकि इसका स्टार्च रिमूव हो सके और अच्छे से क्रिस्पी बन सके। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद ये chicken जिसको हमने मैरिनेट किया था तकरीबन चार से पाँच घंटे पहले, इसको लेंगे और इसके अंदर हम मैदा ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून भर कर। ये मैदा हम क्यों ऐड कर रहे हैं मैं आपको बताता हूँ, ताकि जब ये Snacks फ्राई हों तो इसके ऊपर ये जो मसाला लगा है ना ये उतरे नहीं, ठीक है, और साथ ही साथ एक क्रंची सी, एक क्रिस्पी सी इसके ऊपर एक तय भी बन जाए, एक कोटिंग भी बन जाए, ठीक हो गया। तो अच्छे से मिक्स करते हैं और ये ज़रा करीब से देखें, अब ये काफ़ी ज़्यादा ना इसके ऊपर एक कोटिंग सी होगी जो बिल्कुल भी उतरेगी नहीं, ठीक है। तो इसकी जगह आप चाहें तो कॉर्न स्टार्च भी ले सकते हैं, इसकी जगह आप चाहें तो बेसन भी लगा सकते हैं, लेकिन बेसन से टेस्ट जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाएगा, तो मैदा बेहतरीन है। अब आपने लेना है कॉर्न स्टार्च, कॉर्नफ्लावर जो होता है मार्केट में इजीली अवेलेबल है, इसको लेंगे और ये आलू जिसको हमने काटा था इसको हम कर लेंगे ड्राई, ठीक है। इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो हमने उतार देना है किसी कपड़े से, किसी भी तरह से साफ़ कर लेने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपने क्या करना है, इस कॉर्नफ्लोर के ऊपर इसको इस तरह से लगाना है, पलटना है, ये इसके ऊपर ड्राई चिपक जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ड्राई। आपने इसको आलू को गीला नहीं, ड्राई करके यूज़ करना है। इससे क्या होगा, रिजल्ट्स बहुत ही आउटस्टैंडिंग होंगे, ठीक है। अब इसके अंदर chicken के पीस को रख के आपने इसको फोल्ड कर देना है और ये एक, एक सिलाई लेनी है और इस तरह से इसको लगा देना है, ठीक है। बहुत ही आसानी के साथ ये इसके अंदर चली जाएगी और chicken की जो बोटी है वो इसके अंदर फिक्स हो जाएगी, ठीक हो गया। ये देखिए आप, बहुत ही आसान है और इसको आप एक दफ़ा सब इकट्ठी बना लें। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं आपको बता दूं इसको फ्राई भी करने का स्पेशल तरीका है। तो यहाँ पे देख लें, हमने इन बटरफ्लाइज़ को, इन Snacks को तैयार कर लिया है। यहाँ पे आप इसको चाहें तो फ्रीज भी कर सकते हैं, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर थोड़ा सा कम ही आपने फ्लेम रखना है, इसको हम फ्राई करेंगे, ठीक हो गया। अब यहाँ पे जो आ, chicken है, क्योंकि वो छः घंटे तक हमने मैरिनेट करना है तो उसको पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। हम इसको इस तरह से पलट लेंगे। अब जो ड्राई कॉर्न स्टार्च था इसके ऊपर, आलू के ऊपर, वो इसको बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना देगा। पलट के पकाएंगे तो क्या होगा, हमारा जो chicken है वो बहुत अच्छे से पक जाएगा। क्योंकि हमने फ्लेम को लो रखा है तो ये chicken ड्राई भी नहीं होगा, जूसी भी रहेगा और मैरिनेशन की वजह से बहुत जल्दी पक भी जाएगा, ठीक हो गया। तो जैसे ही ये क्रिस्पी होना शुरू हो आप इसको उतार लेना है। तो चलिए फाइनल की तरफ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसको लगाते हैं प्लेट में सजावट के साथ। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमत नेमत और बरकत जो दूसरे हमारे हाथों हमारे खानों में। तो मेरे पास chicken Snacks Recipes के लिए, homemade Snacks Recipes के लिए, yummy and tasty snacks recipe के लिए, Easy snacks Recipes के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।